दोस्तों, आज हम कुकर में बहुत ही बढ़िया छोले बना के तैयार करेंगे और इनका जो स्वाद है एकदम बाजार जैसा होगा और बहुत जल्दी बन के तैयार होंगे। छोले बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दो Cup chole लिए हैं और इनको रात भर भिगो के रखा था। छोले अच्छे से फूल चुके हैं और अपने साइज़ के डबल हो गए हैं। इतने छोलों में हम चार लोगों के लिए छोले बना के तैयार करेंगे। तो इनके पानी को हम निकाल देंगे। अब लिया है एक ग्राइंडिंग जार और जार में डालेंगे एक कटी हुई प्याज, एक कटा हुआ टमाटर, एक इंच अदरक का टुकड़ा, चार लहसुन की कलियाँ, एक चौथाई चम्मच लौंग, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च और सबको कर लेंगे बारीक ग्राइंड। पेस्ट यहाँ पर हमारा हो गया है बनके तैयार। अब लिया है मैंने Pressure Cooker और उसमें डालेंगे चार चम्मच तेल। तेल गर्म हो गया तो तेल में डालेंगे हम दो badi elaichi, दो tej patta, एक चम्मच जीरा। सबको हम अच्छे से भून लेंगे। भूनने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे तैयार किया हुआ पेस्ट और डालेंगे आधा कप पानी और साथ ही साथ डालेंगे हम यहाँ पर दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर। सबको हम अच्छे से मिला देंगे और मिलाने के बाद इस मसाले को हमें ढक के लगभग पाँच मिनट तक पकाना है और हमें बीच-बीच में एक से दो बार मसाले को चलाते ज़रूर रहना है। अगर ऐसा नहीं करेंगे तो मसाला जल जाएगा। तो यहाँ पर ये पूरे पाँच मिनट हो गए हैं। मसाला यहाँ पर हमारा अच्छे से भुन गया है, आप देख सकते हैं इसने तेल को भी छोड़ दिया है। तो अब हम इसमें डाल देंगे भिगोए हुए छोले और साथ ही साथ हम डालेंगे इसमें डेढ़ गिलास भर के पानी, एक चम्मच नमक। सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिला देना है और मिलाते हुए छोले और मसाले को मिक्स करना है। और अब हम कुकर को करेंगे बंद। एक सीटी लगाएँगे हम हाई फ्लेम पे, उसके बाद गैस को करेंगे हम मीडियम और मीडियम फ्लेम पे लगभग छः से सात सीटी आने तक छोलों को हमें पकाना है। सात सीटी आ गई है, गैस को कर देंगे हम बंद और कुकर को करेंगे हम रूम टेम्परेचर पे पूरी तरीके से ठंडा। कुकर यहाँ पर हमारा ठंडा हो गया है, तो चलिए हम खोल के देखते हैं। ये देखिए दोस्तों, कितने बढ़िया छोले हुए हैं बनके तैयार और आप इनका कलर देख सकते हैं। ये देखिए छोले यहाँ पर अच्छे से पक गए हैं। तो अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच गरम मसाला, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और ये हो गए हैं छोले हमारे खाने के लिए तैयार। इनको कीजिए आप गरम गरम सर्व। इन छोलों को आप पूड़ी, पराठे, चावल के साथ खा सकते हैं। वैसे तो छोले भटूरे के साथ खाने में स्वादिष्ट लगते हैं। तो इसको आप एक बार ज़रूर ट्राई करें और अपना एक कमेंट कमेंट बॉक्स में जाकर ज़रूर शेयर करें। जुड़े रहिए आप मेरे साथ, मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।